नमस्कार, NEWS & VIEWS में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ ऋतु भंडारी।
नमस्कार, मैं गीत दीक्षित।
और बुलेटिन की शुरुआत 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस के दिन किसान संगठनों ने ट्रैक्टर रैली निकालने का बड़ा ऐलान किया है। दिल्ली पुलिस इस रैली के खिलाफ है, जबकि किसान संगठनों ने रैली निकालने की इजाजत। और ये तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं जो थोड़ी ही देर में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली है और ऐसे में एक बड़ा फैसला यहां पर लिया जा सकता है। और आपको बता दें कि 26 जनवरी यानी कि जो गणतंत्र दिवस है उस दिन यहां पर किसानों की तरफ से एक बड़ा ऐलान किया गया है कि ट्रैक्टर रैली यहां निकाली जाएगी। दिल्ली पुलिस इस रैली के खिलाफ है। अब किस तरह की यहां से तस्वीर निकलकर सामने आती है वो देखने वाली बात होगी, इसी पर फिलहाल चर्चा करेंगे। गीत, जो किसान आंदोलन को लेकर थोड़ी ही देर में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली है, ऐसे में किस तरह का यहाँ पर बड़ा फैसला आप देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जारी हो सकता है कि किसान, क्योंकि किसानों ने भी यहाँ पर जो 26 जनवरी को रैली और मार्च निकालना है उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के पाले में गेंद डाल दी है।
देखिए ऋतु, इसमें जो सबसे बड़ी बात है, जो आज सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई चल रही है उसमें ये बात है कि ट्रैक्टर रैली निकाल ली जाना चाहिए, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोर्ट इस बात की ताकीद करेगा किसान संगठनों को कि अगर उनको कोई आंदोलन करना है, रैली करना है, तो वो एक दायरे में रह के करें, थोड़ा सा भीड़ ना बुलाएं।
हम्म। हम्म।
ट्रैक्टर अगर दिल्ली की सड़कों पर दौड़ेंगे तो आवागमन में थोड़ा सा अवरुद्ध होता है, लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा।
जी। हम्म।
इसलिए मुझे लगता है कोई एक स्थान तय कर लिया जाएगा, उस स्थान पर ही वो अपने प्रदर्शन को कर सकें, ऐसा कुछ मुझे लगता है कि निर्देश वहां से जारी हो सकता है, क्योंकि किसान संगठन जितने लगे हुए हैं अपने आंदोलन को और तेजी से, तीव्रता से देने में, उसको लेकर कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट को एक दायरे में बांधने का प्रयास करेगा। ऋतु,
ऐसे में अगर पिछले वाले सुप्रीम कोर्ट के फैसले की बात की जाए तो उस दौरान सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहा भी गया था कि 26 जनवरी कोई छोटा मोटा दिन नहीं है, हमारे देश के लिए बहुत गौरवान्वित वाला दिन है। ऐसे में किसानों का इस तरह का प्रदर्शन तो कहीं ना कहीं अच्छा मैसेज नहीं जाएगा, इसलिए इस पर इनडायरेक्टली उन्होंने किसी तरह से कह दिया था कि कहीं ना कहीं रोक तो इस पर लगनी चाहिए। लेकिन उसके बाद किसानों का ये बयान सामने आया था कि नहीं, हम तो 26 जनवरी को यहाँ पर रैली निकालेंगे। अब कल कमेटी की भी बैठक है, यहाँ पर 11वें दौर की बातचीत भी कल सरकार और किसान संगठनों के बीच होनी है और सातवें दौर की बातचीत को बातचीत को छोड़ के हमने देखा कि सारी जो बातचीत थी वो बेनतीजा रही। कमेटी की बैठक में क्या कोई महत्वपूर्ण कुछ निकल कर सामने आएगा?
देखिए, दो बातें बता दूं। एक तो क्या है, 26 जनवरी को वहाँ वैसे ही हाई अलर्ट रहेगा, सुरक्षा व्यवस्था बड़ी चाक और चौबंद रहती है, इस कारण से थोड़ी सी असुविधा आती है, क्योंकि 26 जनवरी के जो आयोजन होते हैं सरकारी और सार्वजनिक कार्यक्रम, उसको लेकर वहाँ सुरक्षा व्यवस्था बहुत बहुत बड़ी की जाती है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
इस कारण मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट इसको संज्ञान में लेकर आगे बात कर रही। बात आपने जो कमेटी की बैठक होनी है पहली, उसमें ये बात स्वाभाविक है कि सरकार अपना पक्ष रखेगी।
हम्म।
किसान संगठन अगर वहाँ उनसे बात करने जाते हैं, अपने बात वहाँ पहुँचाते हैं, तो उनको भी अपनी बात रखने का अवसर मिलेगा। लेकिन ये पहले दौर की बातचीत होगी। पहले दौर की बातचीत में मुझे नहीं लगता है कोई बहुत मसौदा तैयार हो जाएगा। दोनों की, दोनों पक्षों की बातें सुनी जाएगी। अगर दूसरा पक्ष का, जिसको कहते हैं किसान संगठन, अगर जाता है बात करता है, तो मसौदे पर बात होगी, नहीं तो एक अवसर और दिया जाएगा, उसके बाद एक तरफा फैसला हो जाएगा।
हम्म। लेकिन यहाँ पर सरकार और किसान संगठनों की ग्यारहवें दौर की भी बातचीत है, उसे किस तरह से देखा जाए कल की?
नहीं, कल की जो ग्यारहवें दौर की बातचीत है उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि वो अपनी फिर वही मांग रखेंगे और सरकार अपनी बात पर अडिग है।
हम्म।
मुझे लगता है कि अब वो शायद वो धीरे धीरे वो मौका आने वाला है जब केंद्र सरकार भी शायद ये कह दे कि हम तो फैसला वापस नहीं लेंगे, जो कुछ होगा वो राज्यों पर छोड़ देगा। मुझे मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि राज्यों पर निर्भर होगा।
हम्म।
फिर ये क्या है कि जो जो आंदोलनकारी किसान हैं, कुछ लोग ज़्यादातर पंजाब के हैं, कुछ हरियाणा के हैं, कुछ राजस्थान के हैं, वो अपने अपने राज्यों में जाएं, वहां अपनी सरकारों से बोलें कि वो अपना आंदोलन, ये जो कानून है उसको ना लें, तो कम से कम दिल्ली से जो किसान डटे हुए हैं ये यहां से हट जाएंगे।
हम्म। जी।
मुझे लगता है सरकार एक रास्ता निकाल सकती है।
ऐसे में अगर हर सिक्के के जिस तरह से दो पहलू होते हैं, सुप्रीम कोर्ट का फैसला अगर ज्यादा इस हित में नहीं आता है, खैर वो तो देखने वाली बात होगी क्या फैसला होगा सर्वोच्च न्यायालय का, लेकिन ऐसे में अगर 26 जनवरी को अगर यहाँ पर किसानों की रैली भी निकल निकलती है तो उसके बाद किस तरह की तस्वीर यहाँ निकलकर सामने आएगी? क्योंकि पुलिस प्रशासन तो इसके खिलाफ है, दिल्ली पुलिस तो इसके खिलाफ है, दिल्ली पुलिस जाहिर सी बात है कि उनको रोकने की भी कोशिश करेगी यहाँ पर।
देखिए, दिल्ली पुलिस का इसमें कोई मसला नहीं है, क्योंकि उतनी बड़ी सुरक्षा रहेगी कि दिल्ली पुलिस उससे छोटी है।
हम्म।
क्योंकि जो वहाँ मैंने इससे पहले भी कहा ना आपसे, जो कार्यक्रम होते हैं उसमें सुरक्षा बड़ी चाक चौबंद, क्योंकि सारे तमाम वीआईपीज रहते हैं वहाँ।
जी।
इस कारण से मुझे लगता है कि व्यवस्था में कोई नया परिवर्तन होगा।
हम्म।
कोशिश की जाएगी कि किसानों की जो ट्रैक्टर रैली है, ट्रैक्टर रैली को सीमित रखा जाए, उनके स्थान को बदला जाए, उन मतलब कुछ ना कुछ एक गाइडलाइन टाइप की जारी कर दी जाएगी ऋतु, जिसके कारण से है पूरी सुरक्षा में एक तो बाधा ना आए और लोगों को भी बाधा ना आए, इसकी चिंता जरूर करेगी।
जी। हम्म। बिल्कुल, हमारे साथ फोन लाइन पर वरिष्ठ पत्रकार शैलेंद्र तिवारी जी भी जुड़ गए हैं। शैलेंद्र जी, आपका बहुत स्वागत है डीएनएन में। तिवारी जी, सवाल यही कि किसान आंदोलन, थोड़ी ही देर में किसान आंदोलन को लेकर यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में एक सुप्रीम सुनवाई होने वाली, एक फैसला यहाँ से निकलकर सामने आएगा, किस तरह से आप देखते हैं? क्योंकि 26 जनवरी को जो यहाँ ट्रैक्टर रैली मार्च निकाला जाएगा उसको लेकर एक महत्वपूर्ण फैसला हो सकता है।
देखिए ऋतु, दो चीजें हैं। पहली चीज तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद फैसले की बिल्कुल की जा रही है, क्योंकि जब जब कोई बातचीत बीच में रुक जाती है आके, क्योंकि अभी सरकार और किसानों के बीच की जो बातचीत है वो एक लेवल पर आकर के रुक गई है, क्योंकि किसान अपनी बात पर अड़े हुए हैं, वो कह रहे हैं कि आप पूरे तीनों कानूनों को वापस लें, और दूसरी तरफ सरकार इस बात के लिए बिल्कुल भी राजी नहीं है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो अब आपके पास रास्ता सिर्फ एक है कि कोई तीसरा पक्ष आए और दोनों के बीच में समझौता कराए। तो मुझे सुप्रीम कोर्ट का रोल इस मामले में एक महत्वपूर्ण लग रहा है कि वो इस तरफ आगे बढ़ सकती है।
जी।
जिस तरह उसने पहली राहत दी कि तीनों कानूनों को सस्पेंड किया है, तो मुझे लगता है कि आज अगर जब किसान अपनी बात रखेंगे तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट एक आगे की दिशा में बढ़ेगा और कुछ मुझे लगता है कि एक बड़े कदम की ओर बढ़ता हुआ दिखाई देगा।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात इसमें ये चीज और है कि सरकार के साथ आप उसकी बात को मानने के लिए बाध्य नहीं है, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला देगा तो उसकी बात को मानना किसान और सरकार दोनों के लिए जरूरी हो जाएगा।
बिल्कुल सर। जी। हाँ। जी।
शैलेंद्र जी, इससे जुड़ा एक मेरा सवाल है,
जी जी जी
क्या ऐसी संभावना बन सकती है कि केंद्र सरकार अपने सुप्रीम कोर्ट में जब भी अगली सुनवाई होगी उसमें ये पक्ष रख दे कि हम तो कानून नहीं बदल पाएँगे, लेकिन ये निर्भर कर दीजिए कि राज्य सरकार इसको लागू करे या ना करे, या उनके ऊपर है, और यहाँ से कम से कम किसान आंदोलन के जो किसान संगठन है उनको दिल्ली से जाने का कहिए, जिन राज्यों में, जिन राज्यों से वो आए उन राज्यों में वो अपना आंदोलन करें कि वहाँ कानून लागू हो या ना हो।
गीत जी, देखिए दिशा उसी तरफ जा रही है और सुप्रीम कोर्ट का जो काम है वो लगभग इसी दिशा में जो बात आप कह रहे हैं, क्योंकि सरकार, देखिए एक चीज और है, सरकार के साथ एक मजबूरी सबसे बड़ी ये हो जाती है, अगर वो ऐसे आंदोलनों पर अपने कानूनों को वापस लेना शुरू कर देगी तो फिर आज किसान आए हैं, कल दूसरे आएंगे, परसों तीसरे लोग आएंगे और इस तरह कोई भी कानून लागू नहीं होगा।
जी। ठीक बात है।
सरकार चूंकि एक कदम आगे बढ़ चुकी है तो अब उसको पीछे खिसकने में दिक्कत हो रही है, तो इसलिए वो एक गली दे रही है। जिस तरह लगातार वो बात कर रही थी कि पहले आप आ जाइए, आठ संशोधन के लिए राजी हो गई थी, जब उस पर सहमति नहीं बनी तो सुप्रीम कोर्ट की बात कही उन्होंने कि सुप्रीम कोर्ट जो कहेगा हम वो बात मान लेंगे। सरकार ने ये अपना ऑफिशियल स्टेटमेंट लास्ट मीटिंग में दिया था।
अच्छा जी जी, आप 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 अपनी बात पूरी करिए।
सुप्रीम कोर्ट ने जी सुप्रीम कोर्ट ने जब कानूनों पर रोक लगा दी तो सरकार ने उस पर सहमति जाहिर कर दी। तो कुल मिलाकर के दिशा वही जा रही है कि ये राज्यों पर छोड़ दिया जाएगा, क्योंकि एग्रीकल्चर ऑलरेडी भी राज्य का विषय है ना कि केंद्र का, और यही विवाद राज्यों और केंद्र के बीच में चल रहा है कि कृषि जब राज्य का विषय है तो सेंट्रल इस पर कानून क्यों बना रहा है।
जी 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 जी। इसमें एक संभावना और मैं एक ही बात और जानना चाहता हूं शैलेंद्र जी कि जिस तरह से भूपेंद्र मान ने अपने आप को अलग कर लिया है, तो क्या तीन लोगों के साथ ही सुनवाई होगी या चौथा सदस्य नामित करेगी सुप्रीम कोर्ट?
नहीं, मुझे लगता है कि ये कमेटी पर विवाद पहले दिन से खड़ा हुआ है, तो हो सकता है कि कमेटी रिफॉर्म के बारे में भी बात की जाए, क्योंकि लगातार देखिए जो चार लोग लिए गए थे वो चारों कानून समर्थक थे और उनमें सबसे बड़ी चीज कि वो सरकार में कहीं ना कहीं किसी न किसी जिम्मेदारी पर हैं।
अच्छा। जी।
तो ऐसे में वो एक सरकार समर्थित कमेटी कही जा रही है और किसान संगठनों ने इस पर आपत्ति ली है।
जी।
तो मुझे लगता है कि एक ये भी रास्ता निकाला जा सकता है कि किसान संगठनों से मांगा जाए कि आप दो नाम अपने दीजिए और दो नाम सरकार दे और कमेटी को एक थोड़ा सा और बड़ा रूप दे दिया जाए जिस पर कि एक आगे कोई रास्ता निकाला जा सके कमेटी के जरिए।
जी।
बिल्कुल सर, यहाँ देखने वाली बात होगी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो कुछ ही देर में फैसला आएगा वो किस तरह से रहेगा। लेकिन सर एक आखिरी सवाल आपसे रिएक्शन इस पर लूँगी कि कल कमेटी की यहाँ पर बैठक भी है और पहले दौर की ये बातचीत है, क्योंकि सरकार और किसान संगठनों के बीच जो भी बातचीत हुई, सातवें दौर की बातचीत पचास फीसदी कह सकते हैं कि सफल रही थी, सकारात्मक रही थी, बाकी ये सारी बेनतीजा रहे। ऐसे में कमेटी की पहले दौर की बातचीत को किस तरह से देखा जाए?
देखिए, कमेटी के साथ बातचीत के लिए मुझे नहीं लगता कि किसान संगठन राजी होंगे। किसान संगठन पहले ही मना कर चुके हैं कि वो उस कमेटी के सामने नहीं जाएँगे, वो सुप्रीम कोर्ट के सामने जाने के लिए राजी है, लेकिन कमेटी से उनको आपत्ति है और वो साफ कह चुके हैं ये सरकार समर्थित कमेटी है और इसके साथ हम कोई भी बातचीत नहीं करना चाहते, हम डायलॉग सुप्रीम कोर्ट के साथ भी नहीं करना चाहते।
हम्म।
उन्होंने एक बहुत बड़ी लाइन ये कही थी कि हम सुप्रीम कोर्ट के साथ डायलॉग नहीं करना चाहते, सुप्रीम कोर्ट में हम अपनी बात रखेंगे, चूंकि हमें सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया है, हम वहां अपना पक्ष रखेंगे, अपनी बात कहेंगे, लेकिन हम डायलॉग सिर्फ सरकार के साथ करेंगे, इसके अलावा हम डायलॉग किसी के साथ नहीं करेंगे। यानी जो बातचीत और जो वो संवाद होगा वो सिर्फ सरकार के साथ होगा, क्योंकि कमेटी वो एम्पावर्ड नहीं है कि वो कानून वापस लेने या नहीं लेने पर कोई भी डिसीजन ले सके।
जी। जी। जी बिल्कुल सर, आप हमारे साथ जुड़े उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया।
जी ऋतु।
तो 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस के दिन किसान संगठनों ने ट्रैक्टर रैली निकालने का ऐलान किया है। दिल्ली पुलिस इस रैली के खिलाफ है, जबकि किसान संगठनों ने रैली निकालने की इजाजत देने की मांग की है। थोड़ी देर में सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट में और किस तरह से फैसला आता है वो देखने वाली बात होगी। अब रुक करते हैं अगली खबर का, जहां सीएम शिवराज सिंह चौहान आज दोपहर लगभग 12 बजे दिल्ली के लिए रवाना होंगे। सीएम का ये तीन दिन के अंदर दूसरा दिल्ली दौरा है। सीएम दिल्ली में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के अलावा केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर से भी मुलाकात करेंगे। इस दौरान सीएम शिवराज सिंह चौहान मंत्रियों को प्रदेश में चल रही योजनाओं की जानकारी देंगे। दिल्ली जाने से पहले सीएम सुबह अपने निवास पर संस्कृत भारती प्रतिनिधियों से भी मुलाकात करेंगे। और ये लगातार आपको ग्राफिक्स के जरिए दिखा रहे हैं, जहां अटल प्रोग्रेस वे के डीपीआर पर भी दिल्ली में बातचीत होगी। केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात सीएम शिवराज सिंह चौहान करेंगे और थोड़ी ही देर बाद यानी कि दोपहर 12 बजे के आसपास सीएम यहां से रवाना हो जाएंगे। विकास योजनाओं की सीएम जानकारी देंगे और इसको लेकर आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के रोड मैप पर भी प्रस्ताव सीएम शिवराज सिंह चौहान दिल्ली में केंद्रीय मंत्रियों को देंगे। उसी पर चर्चा करिए गीत जी, दिल्ली के दिल्ली सीएम शिवराज सिंह चौहान जा रहे हैं, तीन दिन में ये दूसरा दौरा, ये किस तरह का एजेंडा यहाँ पर देखा जाए, क्योंकि सीएम काफी सख्ती के मूड में लगातार हम भी जिक्र करते हैं कि एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं और लगातार काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
देखिए, सख्ती चूंकि वो माफियाओं पर है, व्यवस्था पर है, लेकिन अब जो योजनाओं पर उनका जो फोकस है, योजनाओं का फोकस ऋतु सीधा सा है कि बहुत तमाम योजनाएं मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री ने लागू कर दी हैं, लेकिन अब कहीं ना कहीं फंड्स की थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है।
हम्म। हम्म। जी।
फंड्स की प्रॉब्लम को दूर करने के लिहाज से उनके लगातार दिल्ली दौरे हो रहे हैं।
हम्म।
पिछली पिछली यात्रा में उन्होंने निर्मला सीतारमन से मुलाकात करी थी, पीयूष गोयल से मुलाकात करी थी और दो मंत्रियों से मुलाकात के बाद। लेकिन आज का जो उनका दिल्ली दौरा है वो एक तो प्रकाश जावड़ेकर से मुलाकात होनी है और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी से।
हम्म।
नितिन गडकरी से जो मुलाकात है वो कहीं ना कहीं सड़कों के जो निर्माण हो रहे हैं, अटल हाईवे है, उस पर बात होगी।
हम्म।
कहीं ना कहीं उस बजट में कहीं किसी तरह की कोई रुकावट ना आए, योजना में कहीं हिला वाली ना हो। और फाइनेंस को लेकर जो अधिकारी गाना गाते हैं, जैसा वो अपनी बैठकों में कह चुके हैं कि फाइनेंस का गाना नहीं गाएंगे, मेरी चाह है और तो राह निकाल लूंगा, काम तो करना है और काम जल्दी से जल्दी निपटाना का टारगेट लेके शिवराज इसलिए दिल्ली जा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल, क्या ये मान लिया जाए मिशन 2023 लेकर सीएम चल रहे हैं?
देखिए, जिस जिस तरह से देखिए विकास कार्य ऋतु कभी रुकता नहीं है, विकास हमेशा परिवर्तन के साथ होता है और 2023 का टास्क तो उनका रहेगा ही।
हम्म। हम्म।
स्वाभाविक कोई कोई भी प्रदेश का मुखिया क्यों चाहेगा कि उसका जो भविष्य जो संवरने वाला है या जो प्रदेश का भविष्य संवरने वाला है या उसकी जनता का जो भविष्य संवारने का टारगेट उसने रखा है उसमें कहीं कोई कठिनाई आए, तो इसलिए 2023 तो उनका पहला टारगेट होगा और उसके लिए सत्ता संगठन दोनों जुटे हुए हैं और उसी के तहत मध्य प्रदेश में विकास की जो बयार बनाने की बयार बहाने की तैयारी है उसी के तहत ही दिल्ली दौरे हैं।
हम्म। हम्म।
इसमें सबसे बड़ी बात यह है ऋतु कि फाइनेंस और फंड को लेकर जो दिक्कत आनी है, अब उस पर पूरा फोकस मंत्रिमंडल का और मुख्यमंत्री का रहेगा कि फंड्स की प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए योजनाओं में।
हम्म। जी। आ, बिल्कुल, अगर आपको याद होगा कि तो हाल ही में एक यहाँ पर बयान भी सामने आया था कि सीएम जिस तरह से लगातार यहाँ भागदौड़ कर रहे हैं बजट को लेकर, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश को लेकर, अब कहीं ना कहीं मंत्रियों को भी दिल्ली तक दौड़ लगानी होगी। लेकिन यहाँ अभी किसी भी तरह की उस तरह की कवायद देखने को नहीं मिलेगी। मंत्री भी मध्य प्रदेश के दिल्ली जा रहे हैं और इस तरह की दौड़ लगा रहे हैं। इससे पहले सीएम शिवराज सिंह चौहान ने केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण से मुलाकात की और आज यहाँ और केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात है। तो क्या राजनीतिक गलियारों में इसको किस तरह से देखा जाए, कोई हलचल तेज होती हुई नजर आ रही है?
देखिए ऋतु, मैं आपको बता दूं, दो हफ्ते पहले जब डेस्टिनेशन कैबिनेट हुई थी, जहां मंत्री समूह से चर्चा हुई थी मुख्यमंत्री की कोलार डैम पर, वहां उन्होंने साफ तौर पर मंत्रियों से रोड मैप बात करी थी, योजनाओं पर बात करी थी और इसी में ये मैसेज भी दिया था उन्होंने कि अब मैं भी बजट के लिए प्रयास करूंगा तो आप लोगों को भी दिल्ली दौड़ना पड़ेगा।
हम्म। जी। बिल्कुल।
अधिकारियों को भी ये कहा था कि आप पूरी प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करें, केंद्र के सामने अपना प्रस्तुतिकरण दें, कैबिनेट सेक्रेटरी होते हैं उनसे बात करें कि आखिर फाइनेंस हमें अवेलेबल कैसे होगा। तो इसका मतलब है कि मुख्यमंत्री तय कर चुके हैं नए साल में कि योजनाओं पर किसी भी तरह की रुकावट नहीं आना चाहिए, योजना अपने तय समय सीमा पर पूरी होगी।
हम्म। हम्म। ऐसे में क्या और भी कार्यक्रम सीएम शिवराज सिंह चौहान के दिल्ली में रहेंगे?
देखिए, आज जो मेरे पास जानकारी है ऋतु, वो दिन भर दिल्ली में है। दिल्ली में दो मंत्रियों की मुलाकात का विधिवत कार्यक्रम है, लेकिन उसके अलावा भारतीय भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेताओं से उनकी मुलाकात हो सकती है, कुछ और लोगों से भी उनकी मुलाकात हो सकती है। ये मुख्यमंत्री का कार्यक्रम रहेगा तो, लेकिन जो भी मुलाकात होगी वो कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश को लेकर ही इर्द गिर्द होगी।
हमारे साथ एग्जीक्यूटिव एडिटर महेंद्र विश्वकर्मा जी भी जुड़ गए हैं। महेंद्र जी, तीन दिन में ये दूसरा दौरा सीएम शिवराज सिंह चौहान का दिल्ली में है, जहां पहले भी केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात की थी और आज एक बार फिर केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात होगी। इसे राजनीतिक गलियारों में किस तरह से समझा जाए या देखा जाए?
ऋतु, दरअसल मुख्यमंत्री जब भी दिल्ली जाते हैं तो वो एक विजन लेकर जाते हैं।
हम्म।
और अभी तो आप और हम देख ही रहे हैं कि आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश की बात हो रही है।
बिल्कुल।
कोरोना के बाद वैक्सीन आ गई है, वैक्सीन के वैक्सीन का जो है चालू हो गया है सिस्टम। और अब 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 रोड मैप ये है कि कैसे हम उस चीज से उभरें, कैसे हम इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा डेवलप करें कि जिससे मध्य प्रदेश को भावी मध्य प्रदेश और आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश की परिकल्पना बने। ऐसे में आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का दिल्ली दौरा और दो प्रमुख मंत्रियों से मुलाकात, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर।
जी।
प्रकाश जावड़ेकर और मैं आपको बताना चाहता हूं कि प्रकाश जावड़ेकर और आप देखें कि नितिन गडकरी दोनों का ही मध्य प्रदेश से बड़ा जो है लगाव रहा है और बड़ा अच्छा रिश्ता रहा है। कहीं ना कहीं वह मध्य प्रदेश का प्रतिनिधित्व भी दोनों ने किया है एक समय। तो ये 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 समझे आपकी जब नितिन गडकरी राष्ट्रीय अध्यक्ष थे तब मध्य प्रदेश में कितना उनका लगाव रहा था, अटैचमेंट रहा था, उन्होंने बड़ी रूपरेखा तैयार की थी।
हम्म।
ऐसे ही प्रकाश जावड़ेकर एक समय यहाँ से राज्यसभा सांसद रहे हैं। तो ऐसे में दोनों प्रमुख मंत्री और अब दोनों के पास बड़े बेहतर वो डिपार्टमेंट हैं, आप कहें मंत्रालय हैं। आप केंद्रीय मंत्री जो नितिन गडकरी उनके पास राष्ट्रीय राजमार्ग, सड़क परिवहन और लघु सूक्ष्म उद्योग जैसे महत्वपूर्ण विभाग हैं, तो प्रकाश जावड़ेकर के पास एचआरडी मिनिस्ट्री है। तो दोनों ये चीज आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश में दोनों बुनियादी चीजों की आवश्यकता है। तो जहां एक नई शिक्षा नीति की बात जो है प्रकाश जावड़ेकर से कर सकते हैं कि और नितिन गडकरी से आप देखें डेवलपमेंट को लेकर जिस तरीके से सूक्ष्म लघु उद्योग की नीति बनाई जा रही है, आप देखें मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, तो इस पर भी चिंतन मंथन होगा। और निश्चित रूप से आप ऋतु, ये जो मध्य प्रदेश में जो भी चीजें चल रही हैं अभी पॉलिटिकली चल रही हों या आप देखें सरकार की योजना योजनाएं चल रही हों, इन सब पर बात होगी मुख्यमंत्री की।
जी। अब बिल्कुल महेंद्र जी, आप हमारे साथ जुड़े और तमाम तरह की जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत शुक्रिया। तो सीएम शिवराज सिंह चौहान आज दोपहर लगभग 12 बजे दिल्ली जाएंगे। सीएम का ये तीन दिन के अंदर दूसरा दिल्ली दौरा है। सीएम दिल्ली में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के अलावा केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर से भी मुलाकात करेंगे। इस दौरान सीएम शिवराज सिंह चौहान मंत्रियों को प्रदेश में चल रही योजनाओं की जानकारियां भी देंगे। अब रुक करते हैं अगली खबर का, जहां लगातार महिलाओं पर बढ़ते अपराधों की रोकथाम को लेकर अब पुलिस प्रशासन सख्त हो गया है, क्योंकि अब महिलाओं पर अत्याचार करने वालों के परिजन और आरोपियों की कुंडलियां यहां तैयार की जाएंगी प्रशासन की तरफ से। उसके लिए आपको बता दें कि अपराधियों का डोजियर तैयार किया जाएगा, यानी कि एक डेटा तैयार यहां किया जाएगा। राज्य स्तर पर इसका खाका बन चुका है, जल्द ही इसे प्रदेश के सभी थानों में भेजा जाएगा। बता दें कि ये एक क्लिक पर उपलब्ध होगा। इस दौरान पुराने अपराधी क्या कर रहे हैं, किसके साथ उनका उठना बैठना है, इन सभी पर पुलिस प्रशासन की अब कह सकते हैं कि सख्ती से निगरानी भी की जाएगी। आपको बता दें कि debit, credit, Aadhaar, PAN card और बैंक अकाउंट की डिटेल भी पुलिस प्रशासन के पास होगी। महिलाओं पर जिस तरह से अपराध यहाँ पर लगातार बढ़ते जा रहे हैं, उसकी रोकथाम के लिए अब अपराधियों की कुंडली तैयार की जाएगी। अपराधियों के फोन, लैपटॉप का डेटा भी यहाँ पुलिस प्रशासन तैयार कर रही है और बैंक अकाउंट की जो भी पूरी डिटेल्स है उसकी जानकारी पुलिस यहाँ लगातार ले रही है। निगरानी के बाद आपको बता दें कि इसका ये फायदा जरूर होगा कि अगर कोई भी आदतन अपराधी किसी अपराध को अंजाम देता है तो पुलिस तुरंत उसके पास पहुँच सकती है, अपराधी को के पास, और इस जो भी वारदात होगी उस पर जल्द ही कार्रवाई यहाँ पुलिस प्रशासन की तरफ से की जा सकती है। चर्चा करेंगे गीत जी, जिस तरह से ये यहाँ पर पुलिस प्रशासन की तरफ से सख्ती दिखाई जा रही है और एक डेटा अब तैयार किया जा रहा है अपराधियों का, और इसके साथ ही ज्यादातर हमने भी देखा कि महिला अपराध अगर बढ़ते हैं तो उनके परिजन ही सबसे ज्यादा यहाँ पर निकलते हैं। अब उनकी भी कुंडलियां तैयार की जा सकती है, कितना सही फैसला इसको आप देखते हैं?
देखिए, मध्य प्रदेश में जिस तरह से ऋतु महिला अपराध बढ़ते जा रहे हैं निरंतरता के साथ, और मुख्यमंत्री का साफ निर्देश है कि महिलाओं पर अत्याचार और अनाचार बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
हम्म। जी।
उस लिहाज से आपने देखा होगा पिछले दिनों लगातार जो घटनाएं घट रही हैं और जिन अपराधियों के जानकारी आ गई है, गिरफ्तारी हो गई है, उनके मकानों को जमींदोज किया जा रहा है, उनकी संपत्तियों को नष्ट किया जा रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
तो लेकिन उसके बाद भी अगर घटनाएं नहीं रुक रही हैं तो पुलिस विभाग को उन्होंने निर्देश दिए और पुलिस मुख्यालय ने इस तरह का एक प्रोग्राम या बनाए कि करा है कि जितने भी आदतन अपराधी हैं उनका पूरा डाटा पुलिस के पास होगा।
हम्म।
वैसे तो डाटा रहता है लेकिन पूरा डाटा मतलब पूरा समग्र डाटा रहेगा, उसमें उनकी बैंकिंग डिटेल, उनकी फ़ोन डिटेल्स, उनका कहाँ उठना है बैठना है, किस तरह के लोगों के साथ वो रात दिन उठते बैठते हैं, तो जिसमें अपराधी पर पूरी तरह से नियंत्रण रह सकेगा और कहीं किसी अपराध अगर होता है तो वो कितनी उसका उसका इन्वॉल्वमेंट कितना है, इसकी जानकारी बहुत तेजी से लग पाएगी।
हम्म।
ऋतु,
जी, ऐसे में जिस तरह से पुलिस प्रशासन सख्ती देखी जा रही है, क्योंकि इससे पहले भी पुलिस की तरफ से देखा गया था कि आरोपियों की एक बिल्कुल फहरिस्त यहाँ पे तैयार की जा रही थी और सीएम की तरफ से भी निर्देश दिए गए थे कि 2022 तक आप लोगों की, की क्या प्लानिंग है अपराधों की रोकथाम को लेकर, उसका भी एक डेटा तैयार यहाँ किया जाए। अब इस तरह का यहाँ पर महिला अपराध की रोकथाम के लिए डेटा तैयार पुलिस की तरफ से करना, इसे किस तरह से देखा जाए, किस तरह से समझा जाए, क्या अब जाकर अपराधों पर यहाँ अंकुश लगता हुआ नजर आएगा?
देखिए, जहां तक मेरी जानकारी ऋतु, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने साफ तौर पर पुलिस के आला अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि महिलाओं पर जो अपराध होते हैं उसका कैसे नियंत्रण होगा, इसका प्लान तैयार करिए।
हम्म।
प्लान में जब बात आई तो उन्होंने कहा जितने आदतन अपराधी हैं, रजिस्टर्ड हैं, जिनने लगातार दर्जनों से ऊपर से ज़्यादा अपराध कर रखे हैं, और उनको अपराध को चिन्हित करिए कि उनके अपराध चोरी के हैं, डकैती के हैं, अपहरण के हैं, हैवानियत के हैं, इस तरह के जितने भी अपराध हैं उनको चिन्हित करके उनको लिस्टिंग करिए।
हम्म। हम्म।
लिस्टिंग करने के साथ उनके पूरे डाटा को तैयार करिए। अगर ये तैयार हो जाता है ऋतु, और अगर ये सेल तैयार होकर काम करने लगता है तो मुझे लगता है महिला अपराधों में सर्वाधिक नियंत्रण होगा। और आपको मैं एक उदाहरण देते हुए बताता हूँ कि जो उमरिया में जो जघन्य अपराध हुआ है बच्ची के साथ, उस अपराधी के घर को जमींदोज कर दिया गया है।
जी। हम्म।
तो इसका तात्पर्य है कि डर और दहशत बनाई जाएगी अपराधियों में कि सरकार आप किसी भी रूप में बख्शेगी नहीं।
बिल्कुल है तो लगातार महिलाओं पर बढ़ते अपराधों की रोकथाम को लेकर अब पुलिस प्रशासन यहाँ सख्त हो गया है, क्योंकि अब महिलाओं पर अत्याचार करने वालों के परिजन और आरोपियों की कुंडलियाँ यहाँ तैयार की जा रही है। इसके तहत अपराधियों का डोजियर तैयार करेगी, जहाँ राज्य स्तर पर इसका काम भी शुरू हो चुका है। और इसके बाद अब पुलिस प्रशासन जो प्रदेश के चार, पाँच और चुनिंदा थाने हैं उनमें की फेहरिस्त जारी करेगी, जिसको लेकर अब महिला अपराधों पर कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं सर्वाधिक अंकुश लगता हुआ नजर आएगा। अब रुक करते हैं अगली खबर का, जहाँ प्रदेश में पहली बार नगर सरकार के गठन में पार्षदों के चुनाव खर्च का ब्यौरा देना है। करीब 8000 पार्षद प्रत्याशियों के मैदान में होने पर उनके खर्च की निगरानी के लिए राज्य निर्वाचन अधिकारी के आपको बता दें कि अधीन हेल्प डेस्क का गठन करने जा रहा है, जहाँ इसमें वित्त सेवा के वर्तमान और सेवानिवृत्ति अधिकारियों को शामिल किया गया, जहाँ भोपाल, इंदौर, ग्वालियर और जबलपुर निगम में पार्षद के चुनाव की सीमा आठ दशमलव सात पांच लाख रुपए यहाँ तय की गई है। राज्य निर्वाचन अब हेल्प डेस्क का यहाँ गठन करने जा रही है, जहाँ 8000 प्रत्याशियों के खर्चों पर अब यहाँ राज्य निर्वाचन आयोग निगरानी रखेगा। गीत जी, इसकी जरूरत क्या पड़ी आ पड़ी? क्या निर्वाचन आयोग ये मानता हुआ जा रहा है, ये मान चुके हैं कि जो भी यहाँ पर खर्चा किया जाता है यहाँ निकाय चुनाव किसी भी चुनाव में, तो वो ज्यादा हो जाता है या फिर फालतू बेफिजूल का खर्चा होता है?
देखिए, खर्चों पर नियंत्रण की बात जब भी आती है और ब्यौरे की बात आती है तो विधायक और सांसदों के जब चुनाव होते हैं, मतलब मसलन मेरा कहने का तात्पर्य है कि लोकसभा का और विधानसभा का जब चुनाव होता है तो उनको खर्चे के ब्यौरे ब्यौरे देने पड़ते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस बार जो है राज्य निर्वाचन आयोग ने तय किया है कि जो पार्षदों के चुनाव होते हैं, पार्षद अपनी कितनी सीमा में खर्च करते हैं और उनकी एक सीमा तय कर दी गई है कि आप साढ़े चार पाँच लाख से ज़्यादा नहीं खर्च कर पाएंगे।
जी। हम्म।
नगर परिषद के अगर अध्यक्ष का चुनाव तो आप इतना खर्च कर पाएंगे, महापौर के चुनाव के लिए जो प्रत्याशी होगा उसको कितना खर्च करना है, कुल मिला के उसका पूरा पूरा जो है निगरानी रखी जाएगी और जो खर्चा है उसका पूरा ब्यौरा लिया जाएगा।
जी। हम्म।
अगर इस पर कहीं किसी तरह की लापरवाही या किसी तरह का कोई ऐसा लगता है कि अधूरी जानकारी दी गई तो फिर उसके ऊपर निर्वाचन आयोग बाद में तय करेगा।
जी। तो इन खर्चों से क्या किसी तरह का यहाँ नियंत्रण लग पाएगा?
देखिए, हेल्प डेस्क में जिस तरह बनाई गई है उस पर स्वाभाविक तौर से नियंत्रण रहेगा, क्योंकि आपको आपके प्रत्याशी को अपना ब्यौरा तो देना पड़ेगा कि मैंने यहाँ पर इतना खर्च किया, प्रिंटिंग में इतना खर्च किया, प्रचार में इतना किया, झंडों पे इतना खर्च किया, मैंने पंपलेट्स पे इतना खर्च किया।
जी।
तो ये खर्चों का ब्यौरा देने के बाद ही पता लग पाएगा कि ये ये प्रयोग उनका सफल रहा है कि नहीं रहा।
हम्म।
नहीं तो इससे पहले ऐसा नहीं होता था, क्योंकि पार्षद जितना चाहे उतना पैसा खर्च करता था।
जी।
आपने देखा होगा कि जब छोटी नगर सरकार के चुनाव की बात होती है तो सब क्या होता है वहाँ, एक तो सबसे बड़ी बात होती है ऋतु, आपकी जो व्यक्तित्व की पहचान है उसके आधार पर चुनाव होता है।
जी। हम्म।
लेकिन कई बार नोट बांटने की और दूसरी जो प्रलोभन दिए जाते हैं उस पर लेता, इस बार जो है चुनाव निर्वाचन आयोग ने यह तय कर लिया है कि अब की बार नियंत्रण में चुनाव होंगे।
जी बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, तो प्रदेश में पहली बार नगर सरकार के गठन में पार्षदों को चुनाव खर्च का ब्यौरा अब देना होगा। करीब 8000 पार्षद प्रत्याशियों के मैदान में होने पर उनके खर्च की निगरानी के लिए अब राज्य निर्वाचन अधिकारी के अधीन हेल्प डेस्क का गठन करने जा रहा है। इसमें वित्त सेवा के वर्तमान और सेवानिवृत्त आपको बता दें कि अधिकारियों को शामिल किया गया है। फिलहाल NEWS & VIEWS में इतना ही। आप बने रहिए डीएनएन के साथ। नमस्कार।
नमस्कार।